Hello students, welcome to our channel Student Guide 9 सवराज हम लोग देखेंगे Class 12 CBC Board आरो किताब से कवीता पतंग जिने लिखा है आलोग धनवाजी ने तो इसमें से आरो जो किताब इसकी पतंग कवीता से हम लोग देखेंगे कुछ महत्पून प्रस्न उत्तर तो चलिए देखते हैं Important Questions जो है नमबर एक पतंग कवीता का परतिपाद बताईए तो क्या है इस कवीता में कवी ने बाल सुलब इच्छाओं का सुन्दर वर्नन किया है कवीता को अगर आप पढ़ेंगे तो आम तो क्या देखते हैं कि बच्पना का बाल अबस्ता का वर्नन किया गया है तो इस कवीता में कवी ने बाल सुलब इच्छाओं का सुंदर वर्नन किया है पतंग बच्चों की उमंग वा उल्लास का रंग विरंगा सपना है सरद रितू में मौसम साफ हो जाता है चमकीली धूप जो होती है बच्चों का आकरसित करती है वो इस अच्छे मौसम में पतंग उड़ाते है आसमान में उर्ती पतंगों को उनका बाल मन छुना चाहता है उनकी कलपनाएं पतंगों के सहारे आसमान को पार करना चाहती है परकिती भी इनका सहयोग करती है तितलियां, उनके शपनों की रंगोली को बढ़ा देते हैं अगला प्रश्ट ने है, सरद रितु और भादो में अंतरस प्रश्ट किजिए सरद रितु क्या है, भादो क्या है, दोनों की पीछ अंतर है जैड सी बात एक में बहुत ज़्यदा बारिस होता है भादो का महिना, तो भादो के महिने में काले काले बादल घुमडाते रहते हैं, और तेज बारिस होती है, बादलो के कारण क्या होता है, कभी कभी अंधेरा चाह जाता है, इस मौसम में जीवन रुक सा जाता है, उसके विपरित अगर हम सरद रितो को देखे, तो क्या होता है, रौस नहीं बढ़ जाती है, मौसम साफ हो जाता है, धूप चमकीली हो जाती है, ता चारों तरफ उमंग का महावल होता है, तीक है, अगला, सरत का आगमन किस के लिए होता है, लिखेंगे, सरत का आगमन बच्चों की खुसियों के लिए होता है, क्योंकि पतंगे उडाते हैं, वो दुनिया की सबसे पतली कमाने के साथ, सबसे हलके वस्तु को उडाना चाहती है, उनके मन में हर्स और उलांस की लहर द्वार उड़ती है ठीक है अगला प्रश्ण देखेंगे अगला प्रश्ण क्या है बच्चों के बारे में कभी ने क्या क्या बताया है तो लिखेंगे क्या कभी बताता है कि बच्चे कपास की तरह लचीले और नरम होते हैं वो पतंग उड़ाते हैं तथा जूल में रहकर सी और अपने अर्मानों से आश्मान उमें भागना चाहते हैं, ठीक है, अगला प्रश्न, परियोग काव्यांस में कभी ने सबसे सब्द का परियोग कई बार किया है, क्या वे सार्थक है, तो कभी ने हलकी रंगी चीज कागज पतली कमानी का परियोग सबसे सब्द का सार्थक भंग से परयोग किया गया है कभी ये बताने की कोशिज करते हैं पतंग के निर्मान में हर वो चीज जो लगता है वो हल्की होती है तब ही उड़ सकती है इसके अत्रीक वह पतंग के विसिष्ट पतंग को विसिष्ट डरदा भी देना चाहते हैं अगला प्रस्ट किन-किन सब भादो का भादो गया नई चमकीली तेज साइकिल चमकीले इशारे अपने साथ लाते हैं कपास छतों को भी नरम बनाते हुए ये वो सारे सब्द है का परयोग किया गया है जो कविता को जिवनत रूप परदान करता है किसोर और इवाबर्ग समाज के मार दरसक है पतंग कविता के अधार पर अस्वस्ट किजिए लिखेंगे कभी ने पतंग कविता में बच्चों के उल्लास और निर्विक्ता को परकट किया है और ये बास सही है कि किसोर और इवाबर्ग उससा से पड़िपूर्ण होते हैं वो एक धून में किसी कारी को करते रहते हैं उनके मन में अनिक कलपनाएं होती हैं वो इन कलपनाओं को साकार करने के लिए कड़ी मेहनत करता है समाज में विकास के लिए इसी एकागरता की जरूरत है अता किसोर और इवाबर्ग समाज के लिए मार दरसक का कारिया करती है ठीक है तो ये थे पतंग कवीता के कुछ महत्पुन प्रश्न उत्तर जिसे आप community टैब में जाकर देख सकते हैं वीडियो को देखने के लिए थैंक्यो